Credit card to bank transfer free में आपका ट्रांसफर होगा। हंड्रेड परसेंट एक नया ट्रिक, आपको ट्रिक पता नहीं, आज मैं आपको वो ट्रिक बताऊंगा। बट उससे पहले देखिए, अगर ऐसा कोई ट्रिक मुझे मिलता है जिससे मेरा प्रॉफिट होता है तभी जाके मैं आपको शेयर करता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है आपको भी ये प्रॉफिट होना चाहिए। बट बहुत सारी भाई को लगता है कि सर आपने तो बोल दिया बट मेरा तो नहीं हो रहा है। इसीलिए इसीलिए मैं आपको बताऊंगा, आप मेरा टेलीग्राम पे ज्वाइंट हो जाइए। देखिए यहाँ पे इस बाग से कितना सारे भाई लूट रहा है, कितना अनलिमिटेड Cashback मिल रहा है। मतलब आपको भी ढेर सारे भर भर के प्रूफ देखने को मिलेगा कि मैंने तो बता दिया ट्रिक मेरे लिए वर्किंग है, आपके लिए वर्किंग है कि नहीं, उसका प्रूफ मिल जाएगा आपको टेलीग्राम पे। और देखिए कल भी मैंने वीडियो डाला था जहां पे ह्यूज सारे प्रॉफिट हुआ है, फ्री में ट्रांसफर हुआ है, साथ में Cashback, सारे प्रूफ सारे कुछ आपको इसी टेलीग्राम पे मिलेगा। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आज ही टेलीग्राम पे ज्वाइंट हो जाइए। हाय, मैं अरिंदम, मेरा वीडियो में आपका स्वागत है। सबसे पहले और एक लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, जैसे ही आप क्लिक करेंगे एक एप्लीकेशन ओपन होगा। एप्लीकेशन 100% न्यू है, सारे कुछ इस एप्लीकेशन में क्या हो सकता है क्या है सारे कुछ मैं वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो ध्यान से देखिए, आपके लिए ही फायदेमंद होगा। तो जैसे ये एप्लीकेशन डाउनलोड होगा, डाउनलोड होने के बाद यहाँ पे आपको आपका मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर जैसे ही सबमिट किया आपने, करने के बाद देखिए इस तरह पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपका first name, last name, email, gender, date of birth, PAN, kit number, यहाँ पे आपको कुछ नहीं देना है, जीरो, मतलब कुछ कुछ भी लिखना नहीं है, एड्रेस सारे कुछ। और यहाँ पे जो है ना ये आपका आधार पे जो एड्रेस है उसी एड्रेस यहाँ पे फिलअप कीजिए। जैसे आप सबमिट करेंगे, अगर फर्स्ट टाइम आपका सबमिट हो गया गुड, अगर नहीं होता है जस्ट एक बार बैक करके फिर से ट्राई कीजिए, हो जाएगा सबमिट। जैसे मेरा किया, मेरा सक्सेसफुल हो गया। होने के बाद यहाँ पे देखिए फुल केवाईसी का ऑप्शन है, तो जैसे फुल केवाईसी होगा इसका लिमिट हो जाएगा दो लाख, नहीं तो टेन थाउजेंड, आपको तो पता ही है। तो फुल केवाईसी कब होगा, वीडियो केवाईसी अभी रात को तो नहीं होगा, कल सुबह हो जाएगा। तो फुल केवाईसी अगर करना है तो कीजिए, अगर नहीं करना है तो I will do it later इसमें क्लिक कीजिए। जैसे ही क्लिक हो गया उसके बाद इस तरह पेज ओपन होगा। होने के बाद यहाँ पे एनेबल करना है, एक प्रीपेड कार्ड इंस्टेंट मिलेगा, यहाँ पे एनेबल ऑप्शन है, एनेबल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट इसको एक्टिवेट कर देना है। जैसे हो गया उसके बाद देखिए यहाँ पे मैनेज कार्ड, यहाँ पे आपको कार्ड देखने को मिलेगा, एक कार्ड यहाँ पे नंबर, सीवीवी सारे कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। तो एक कार्ड को कॉपी कर लेना है, हो गया। उसके बाद यहाँ पे ऐड मनी, मैंने क्या किया, मैंने सौ रुपीस ऐड किया। क्यों? एप्लीकेशन हंड्रेड परसेंट न्यू है, बड़ा अमाउंट अगर करूंगा क्या होगा पता नहीं, क्योंकि एप्लीकेशन तो नया है, आपको भी पता है जब भी कोई एप्लीकेशन नया आता है उसमें छोटा अमाउंट ही करना है। तो मैं छोटा अमाउंट इसलिए पहले किया, सौ रुपीस किया। उसके यहाँ पे अवेलेबल लिमिट मतलब टेन थाउजेंड में ऐड कर पाऊंगा, शो भी हो रहा है, प्रोसीड टू पे, इसमें मैंने क्लिक कर दिया। जैसे क्लिक किया यहाँ पे दो option, cards, all credit cards यहाँ पे आप यूज कर पाएंगे, वो भी जीरो परसेंट। और कौन सा मर्चेंट आएगा जिसमें आपको Cashback मिलेगा, हंड्रेड परसेंट Cashback मिलेगा, वो भी मैं यहाँ पे मर्चेंट एमसीसी कोड मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा। बट जैसे मैंने कार्ड डाला, उसके बाद यहाँ पे आपको कार्ड डालना है। यहाँ पे देखिए बेस्ट कार्ड, मतलब अभी मैं आपको बोलूंगा बेस्ट प्रॉफिट निकालने के लिए आपको कौन सा कार्ड डालना है, आपको डालना है SBI cashback credit card. अभी आप बोलेंगे सर SBI credit card मेरे पास नहीं है, लीजिए लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज भी मौका मिल रहा है, एसबीआई आपको दे रहा है विदाउट इनकम प्रूफ। सिर्फ ट्रिक क्या है, आपको सिक्स लाख ईयरली इनकम देना है और अगर आपका सिबिल अच्छा है तो सिबिल से आपको मिल जाएगा। और अगर पिन कोड के वजह से आपको वहाँ पे शो होता है कि आपका पिन कोड में अवेलेबल नहीं है तो बिग सिटी पिन कोड डालिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। But SBI cashback credit card आपको लेना है, क्योंकि जो भी मैं ट्रिक दिया था इससे पहले, जो SBI cashback credit card का ट्रिक दिया था उससे देखिए कितना फाइव थाउजेंड हो गया, भाई ने मुझे भेज दिया, देखिए फाइव थाउजेंड उनका इनकम हो गया। अभी एक भाई नहीं और एक भाई सारे टेलीग्राम पे ही भेजता है, देखिए उन्होंने भी फाइव थाउजेंड उनका भी इनकम हो गया। इस तरह SBI credit card अगर आपके पास है पर मंथ फाइव थाउजेंड फ्री में इनकम होगा। इसके लिए ट्रिक मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैं भी पर मंथ लूटता हूं। मेरे पास दो SBI cashback credit card है, दोनों से मैं टेन थाउजेंड बिल्कुल फ्री में लूटता हूं। तो Cashback credit card आपके पास होना चाहिए। तो जैसे मैं यहाँ पे, इसलिए मैं मेरा Cashback credit card जो मेरे पास है मैं यहाँ पे डाल दिया, नंबर डाल दिया। उसके बाद देखिए ये वाला मर्चेंट पेयू पेमेंट्स प्राइवेट लिमिटेड, इसी मर्चेंट पे ही आपको पेमेंट करना है। अगर दूसरा कोई मर्चेंट आता है बैक कीजिए, फिर से ट्राई कीजिए। इसी मर्चेंट पे जो पेमेंट करेंगे यहाँ पे आपको फाइव परसेंट, क्योंकि ये ट्रैवल कैटेगरी में आ रहा है एमसीसी कोड, इसमें आपको फाइव परसेंट Cashback मिलेगा। हो गया, मैंने ऐड कर दिया, मेरा पेमेंट सक्सेसफुल हो गया। सेकेंडली फिर से मैंने देखिए नाइन हंड्रेड ऐड किया, फिर से मैंने पेमेंट किया, मेरा पेमेंट सक्सेसफुल हो गया। ध्यान से मेरा बात सुनिए, कभी-कभी ऐसा हो सकता है, होता है यहाँ पे आपने पेमेंट किया, पेमेंट कट गया, यहाँ पे पेमेंट नहीं आया, तब क्या करना है? कुछ नहीं, आपको नेक्स्ट कस्टमर केयर अवेलेबल होता है दिन भर, उससे उसके साथ बात करना है, उसके साथ ही आपको चैटिंग करना है, तो इंस्टेंट वो लोग यहाँ पे ऐड कर देता है। अभी मैं और एक बात बताऊँ कि देखिए ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, भी जस्ट एप्लीकेशन आया, मैं आपको बता रही हूँ कैसे क्या हो रहा है। तो आप भी ज़रा research कर लीजिए कि आपको इस एप्लीकेशन करना है कि नहीं। अगर आपको लगता है करना है तभी जाके कीजिए, मैंने बोला इसलिए मत कीजिए, ठीक है, क्योंकि एप्लीकेशन नया है। तो जस्ट मैं आपको ट्रिक बताती हूँ और मैंने देखा मेरा पेमेंट सक्सेसफुल इंस्टेंट हो गया। फेल्ड अगर होता है तो कस्टमर केयर से मैंने बात किया था, वो भी तुरंत उसी टाइम मेरा ऐड कर दिया, ठीक है, तो कोई बात नहीं। तो मेरा वन थाउजेंड यहाँ पे ऐड हो गया। उसके बाद जैसे ऐड हो गया, अभी मैं प्रीपेड कार्ड को कॉपी किया। उसके बाद मोबीक्विक का, मोबीक्विक का फुल केवाईसी अगर आपके पास, बहुत सारी ट्रिक मैं बताऊंगा, मोबीक्विक का फुल केवाईसी अगर आपके पास है तो उसमें पर मंथ आपको वन थाउजेंड फ्री में ऐड होता है। तो मैंने यहाँ पे वन थाउजेंड डाला और कार्ड नंबर मैंने जो वहाँ पे कार्ड नंबर मिला प्रीपेड कार्ड, उससे मैंने देखिए पेमेंट कर दिया, मेरा इंस्टेंट वन थाउजेंड आ गया। उसके बाद तो पता है MobiKwik wallet to bank transfer मेरा फ्री में होता है, अभी तो सब आपको पता है, क्योंकि पहले आपको वॉलेट से जो यूपीआई वो लिंक करना है। अभी मान लीजिए आपका फाइव वन थाउजेंड हो गया, उसके बाद आपको अगर करना है तो मोबीक्विक में चार्ज लगता है, उसका भी एक ट्रिक है। कौन सा ट्रिक? जैसे मान लीजिए मैंने फाइव थाउजेंड ऐड करने के लिए गया, यहाँ पे जो चार्ज लगेगा तो यहाँ पे सेंचुरी प्रोमो कोड आज भी वर्किंग है, इसमें अगर आप ये सेंचुरी प्रोमो कोड लगा देंगे तो आपको वन परसेंट यहाँ पे Cashback मिल जाएगा। तो कितना टोटल चार्ज लगता है? 2.5% मोबीक्विक में एड मनी भी लगता है, 1% सेंचुरी में प्रोमो कोड डालने के लिए आपको 1% वहां से डिडक्ट हो जाएगा, मतलब आपको Cashback मिल जाएगा। तो कितना चार्जेस लगा टोटल? 1.5%। Cashback credit card में कितना Cashback मिल रहा है? 5%। कितना प्रॉफिट हो रहा है? 3.5% मेरा फिर भी प्रॉफिट हो रहा है। Credit card to bank transfer free हो गया, उसके बाद 3.5% फिर भी प्रॉफिट हो रहा है। अभी आप बोलेंगे सर नहीं मुझे मोबीक्विक से नहीं और कोई प्लेटफॉर्म, तो बजाज फिनसर्व ऐप तो एप्लीकेशन तो है, उसमें जाके ऐड कीजिए तो आपको 2% चार्ज लगेगा, फिर भी आपका 3% प्रॉफिट होगा, क्योंकि Sbi cashback credit card में आपको 5% मिलेगा ही मिलेगा इस ट्रिक से। हो गया। अभी देखिए और एक ट्रिक जहां पे ज्यादा प्रॉफिट होगा, कौन सा? ये वाला वीडियो मैंने कल ही दिया था, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसमें देखिए इसमें कितना चार्ज लग रहा है, 0.9%, इतना कम, 1% भी नहीं, मतलब 4.1% प्रॉफिट हो जाएगा। क्या करना है, जो प्रोसेस मैंने बताया सेम प्रोसेस किया, करने के बाद इससे जाके मैंने पेमेंट कर दिया, एजुकेशन फी पेमेंट कर दिया। तो इसमें मेरा 0.9% चार्ज लग रहा है, क्योंकि स्पेशल कोड भी है इस वीडियो में, वो कोड यूज करने के बाद। तो ये इस तरह से आप profit credit card to bank transfer भी कर पाएंगे और एक्स्ट्रा Cashback भी मिल रहा है। बहुत बढ़िया ट्रिक मुझे लगा, मैं यूज़ किया, मेरा सारे कुछ सक्सेस होगा। फिर लास्ट में मैं फिर से बोल रहा हूँ, कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है। अगर आपको ये एप्लीकेशन अच्छा लगे तभी जाके कीजिए, मैंने बोला इसलिए मत कीजिए, क्योंकि एप्लीकेशन मेरा नहीं है, ठीक है। जो भी प्रॉब्लम है आपका कस्टमर केयर से ही प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।